सबसे पहले तो मैं यह कहूँगी कि कभी भी प्यार में अंधे होकर शादी नहीं करनी चाहिए और ना ही माँ बाप के प्रेशर में आकर शादी करनी चाहिए, क्योंकि ऐसी शादियाँ ज़्यादा देर नहीं टिकती। अब कैसी लड़की से शादी करनी चाहिए, कैसी लड़की से नहीं करनी चाहिए, करेंगे इसी बारे में बात। प्लीज़ ek sabak channel को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है। अगर आपके पेरेंट्स कोई रिश्तेदारी में करते हैं तो अगर आपको लगता है लड़की धार्मिक है, भगवान को मानती है तो बहुत अच्छी बात है। अगर भगवान को नहीं भी मानती है और वो कहती है कि I believe in Karma, तो भी वह बहुत अच्छी लड़की है। आप ये मत सोचो कि भगवान की पूजा नहीं करती तो ये कैसी लड़की है, जो कई लोग कर्मों में विश्वास करते हैं। बाकी जो वादा करके निभाए, यह नहीं कि वह केयरलेस लड़की है। वह डींगे तो बहुत हाँकती है कि मैं यह कर दूंगी आपके लिए, वह कर दूंगी, लेकिन जब आपने उसको टाइम दिया अपने लिए करने के लिए, तो उसने वादा किया, वो नहीं करी उसने, तो फिर ऐसी लड़की को अवॉइड ही करें। जिसको अपनी जिम्मेवारी का एहसास हो, शादी भी उसी लड़की से करें जो शादी करना चाहती हो। ये नहीं कि ज़बरदस्ती वो माँ बाप के प्रेशर में आके कर रही है। तो शादी उसी से करें जो आपसे शादी करना चाहती हो। पास्ट सभी का होता है, जिसका कोई पास्ट हो तो ऐसी लड़की से कभी शादी मत करें जो बैठी आपके साथ हुई है लेकिन बातों बातों में अपने एक्स बॉयफ्रेंड की बातें करती है। यानी वो इतनी मॉडर्न है कि उसको यह भी समझ नहीं आ रहा कि मैं अपनी शादी के रिश्ते के लिए मिलने आई हुई हूँ। जो लड़की आपसे प्यार करती हो उससे शादी करें, ना कि आपके पैसे से प्यार करती हो, क्योंकि कल को पैसा ख़त्म तो आपसे प्यार भी ख़त्म। एक तरफा प्यार करने वाली लड़की से कभी शादी मत करें। मतलब आप उसको पस-, पसंद करते हैं, आप उससे प्यार करते हैं, पर वो आपसे प्यार नहीं करती, तो ऐसा रिश्ता नहीं टिक पाता। जो लड़की आपको बताती है कि वह बीमार रहती है, तो ऐसी लड़की से कभी शादी मत करें, क्योंकि सास बहू की लड़ाइयाँ शुरू हो जाएंगी। सास बहू इसलिए लाती है कि उसे आराम मिले, ना कि कोई बीमार लड़की गले पड़ जाए। जो लड़की आपके नौकरी छूट जाने पर आप में इतना इंटरेस्ट नहीं दिखाती, जबकि वो खुद भी जॉब कर रही है, आपको मोरल सपोर्ट नहीं करती, बल्कि उसकी वो नेगेटिव सोचती है कि पता नहीं अब कब जॉब लगेगी या लगेगी भी नहीं, तो ऐसी लड़की को भी अवॉइड करें, क्योंकि कल को बुरा वक्त आ जाए तो यह लड़की सुनाने लगेगी, लड़ाइयाँ ही करेगी। लड़की अगर आपके मुंह पर खुद ही बता रही है कि हम दोनों शादी के बाद अलग रहेंगे, तो आपको क्या ज़रूरत पड़ी है कि अपना घर छोड़कर आप किराए पर उस लड़की के साथ रहें और अपने बूढ़े माँ बाप को अकेला छोड़कर आ जाएं, तो ऐसी लड़की को अवॉइड करें।
अपने घर वालों की वो आपके सामने अपने घर वालों की बेइज्जती कर रही है तो आप सोचो कि आपके घर वालों का वो क्या हाल करेगी। आपके घर में गेस्ट आते हैं, आपने उसको बताया है, लेकिन वो मुंह बनाती है और मुंह बनाकर कहती है कि आपने क्यों इतने लोगों को मुंह लगा रखा है। तो ऐसी लड़की शादी के बाद भी मेहमानों को पूछेगी नहीं, बल्कि आप लोगों की बेइज्जती ही करवाएगी। अगर आपके पास पैसे की कमी नहीं है और जिस लड़की से आपकी बात चल रही है और वह छोटी मोटी नौकरी कर रही है और आप उसे जॉब छोड़ने के लिए कहते हैं, लेकिन वह जिद करती है कि मैं तो जॉब नहीं छोड़ूंगी, तो आप ऐसी लड़की शादी मत करो, क्योंकि आप उतनी पॉकेट मनी तो आप उसको देने को तैयार हो जितना वो कमा रही है, आपको पैसे की कमी नहीं है। तो जो कहना ना माने, जो लड़की अगर कोई छोटी मोटी जॉब अगर मान लो कर रही है और अगर आप उसे शादी के लिए कहते हैं और वो कहती है कि मैं पैसे अपने माँ बाप को दूंगी शादी के बाद, तो ऐसी लड़की से भी शादी मत करें, क्योंकि आपके घर के लोग यह बात बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। सिर्फ सुंदरता देखकर शादी मत करें, उसका मन कैसा है, बोलने की कितनी तमीज़ है। धार्मिक प्रवृत्ति की लड़की होती है तो घर का माहौल शांत रखती है, या बिलीव इन कर्मा वाली लड़की भी होती है तो उसको भी हर चीज़ की पता होती है कि मुझे कैसा क्या करना है। जो लड़की शराब पीती हो, सिगरेट पीती हो, वो आपको खुद बता रही है, वह घर में या नाइट लेट क्लब्स पार्टीज़ में जाती है, तो ऐसी लड़की से बिल्कुल शादी नहीं करें। वह घर में बिल्कुल ध्यान नहीं देगी। अगर आप उसे कभी किसी के दुख की बात बताते हो और तो वह दुखी होना तो दूर, कहती है छोड़ो ना हमें क्या करना। तो ऐसी लड़की के अंदर मतलब कोई इमोशंस नहीं है कि किसी के दुख में वह दुख नहीं होती। तो कोई अगर आप कोई बात लड़की पर विश्वास करके सिर्फ उसे चेक करने के लिए उसको कोई बात बताते हैं और आपको पता लगता है कि उसने वह बात दूसरों को बता दी है, तो ऐसी लड़की से भी आप दूर ही रहें। कैसा मेकअप करती है, मतलब एक आर्टिफिशियल मेकअप नहीं होना चाहिए, एक नेचुरल ब्यूटी होनी चाहिए। आपको नेचुरल ब्यूटी ढूंढनी है उसके अंदर। अगर आप भी ज़्यादा पैसे वाले नहीं हैं तो गरीब घर की लड़की से कभी भी शादी मत करें। यह ना हो कि शादी कि वो इतने गरीब हों कि वो शादी भी ना कर पाएँ। शादी का अरमान तो हर माँ बाप का होता है, हर लड़के का होता है कि मेरी शादी हो, चाहे कम बजट में हो लेकिन शादी हो। लड़की बहुत अमीर घर की है पर उसका दिमाग कम है तो भी आप शादी मत करें, क्योंकि आपको लोगों से मिलवाने में उसे शर्म आएगी। सिर पर कोई पैसा लेकर नहीं चलता, जोड़ी जब चले तो अच्छी लगे, बस आपकी यह सोच होनी चाहिए। लड़की सिंपल हो तो उसे मॉडर्न बनाया जा सकता है, तो शरीफ लड़की या सिंपल लड़की पर ज़्यादा ध्यान दें।
आप कुंवारे हैं और आप तलाकशुदा लड़की का रिश्ता आपके लिए आया है तो भी मत करें, क्योंकि इंडिया है, इंडिया में जो शादीशुदा मतलब एक शादीशुदा लड़का होता है, उसकी पत्नी की मौत भी हो जाती है तो भी उसकी शादी उसके माँ बाप कुंवारी लड़की से करते हैं। तो आप तो खुद ही अभी कुंवारे हैं तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि तलाकशुदा लड़की से रिश्ता करने की, क्योंकि इंडिया में लोग आपका दिमाग बदल देंगे कि क्या तुझे कोई कुंवारी लड़की नहीं मिलती थी तो आपका भी प्यार अपनी पत्नी के लिए कम होता जाएगा। आपको भी वो बातें पहले कर लेनी है, आप उसको बता दें कि आपके घर में क्या क्या है, आपके घर में तो आजकल बहुत बड़ी फैमिलीज़ तो हैं नहीं, तो आप सब कुछ बता के चलें, ठीक है। अगर वह मानती है, आपकी बात आपको समझती है, या वो आपको चेहरे से पता लग जाएगा कि वो कितना उसमें इंटरेस्ट ले रही है, तो वो आप देख लें। देखो, उससे आपके घर में आपके हिसाब से रहना है, उसको सब कुछ बता दें, ये ना हो कि आपके घर का आकर अब आपके घर में इतना अच्छा है, इतना मिलजुल के सब रहते हैं, तो वो घर आपके घर में आके घर की शांति भंग कर दे। आखिर में यही कहूँगी कि गुस्सा की जो गृहस्थी है, शांति से चलाने के लिए तीन बातें चाहिए। अब ध्यान से समझो मेरी बात, सुंदरता, पैसा और तमीज़। लड़की इतनी सुंदर होनी चाहिए कि आपको पसंद होनी चाहिए। अगर आपको पैसों की ज़रूरत है तो ठीक है, वो भी कमाती हो, क्योंकि पैसों से ही घर चलता है। और एक लड़की सुंदर भी है और पैसे वाली भी है और बोलने की तमीज़ ना हो तो फिर बात वहीं की वहीं आ जाती है। अगर लड़कियां बोलने की तमीज़ नहीं है तो घर में लड़ाइयाँ ही होंगी। तो लड़की में तमीज़ भी होनी चाहिए। आपसे सुंदर कम भी है, क्योंकि कहते हैं ना लड़कियां बहुत सुंदर होनी चाहिए, तो सबसे पहला पॉइंट देखते हैं, तो यह कोई ज़रूरी नहीं है। चाहे लड़की आपसे सुंदर कम भी है तो कोई बात नहीं, लेकिन तमीज़ ज़्यादा मायने रखती है। तो मैं वीडियो एंड करती हूँ। प्लीज़ ek sabak channel को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है। Thanks for watching.